Assalamu alaikum welcome to GFX Mentor मैं आपका टीचर इम्रान और आज हमारे Adobe Character Animator की तीसरी क्लास है और आज की क्लास में हम देखेंगे जल्दी से आँखों का कुछ मसले तो आइए स्टार्ट करते हैं और राइड वल्कम बैक तो बहुत सारे जो सवाल आता हैं उनमें से एक सवाल मैंने कन्फर्म चेक कर लिया है Android की एप है Droid Cam उसको आप यूज कर सकते हैं अपने मुबाइल फोन को as a webcam मैंने अपने फोन को फोन पर इंस्ट्रॉल करके देखा बेहतरीन चल रहा है बेहतरीन चल रहा है मतलब मुझे यह हो रहा था कि जो मेरा Logitech का इतना महेंगा webcam है उससे ज्यादा अच्छा result मेरे फोन का आ रहा था आप लोग भी यूज कर सकते हैं तरीकार कुछ यूँ होगा कि Android के App Store पे जाएं प्ले स्टोर पे और वहां से ड्रॉइड कैम डी आर ओ आईडी सही है ड्रॉइड कैम अप्लिकेशन डाउनलोड करें वहीं से आपको लिंक मिल जाएगा उसका उसके क्लाइंट का आपके PC पर भी उसकी एक अप्लिकेशन इंस्टॉल होगी दोनों कनेक्ट हो जाएंगे वाइफाई के उपर सेम वाइफ ये बात ये है कि सिर्फ इसमें एनिमेटर में नहीं इसके इलावा आप जूम पर यूज कर सकते हैं और जितनी लाइफ स्ट्रीम या स्काइप अगरह पर आप करना चाहें यूज कर सकते हैं अपने मॉबाइल फून को एजर वेब कैम मुझे पहले पता होता तो मैं लिटर प्रॉपर स्टेबल नहीं हो रही है हमारा कैमरा उसको सही से आँखों को ट्रैक नहीं कर पा रहा है नॉर्मल है लेकिन आज उसका सेलिशन देखेंगे टीसरी बात आँखें सर हमारी जो आई बॉल है उससे बाहर निकल जाती है ये भी आज देखेंगे तो आज की जो क्ला तो सबसे पहले तो यार यह वाला आप किरेक्टर देख चुके हैं इसमें दो तीन मसले हैं एक तो यह के अगर आप और से देखें इस वक्त अगर मैं राइट साइड पर देखता हूं तो आँखें बहुत जादा बार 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 मैं कहता रहा हूं मुझे कमेंट्स में किसी न यह बहुत जादा सची से कंट्रोल नहीं हो रही होती हैं मैं देख सामिने रहा हूं मेरी आँख Yap आरे आइंट पे जारी हैं तू प्रॉपर ली इतना ट्रैक नहीं कर पा रही होते देखा अब सबसे पहले तो हमारा चामरा जो ट्राक कर रहा होता है आँखों को और हम यह चा रहे हैं कि हम किसी और तरीक हैं को ट्रैक करें gord? drama sबसे बैस्ट तरीका जो मैं अब तक के दिखा है और मांता हूं वहे आपका arrow keys keyboard की arrow keys so अगर आप यहां right side पर देखें जहां पर puppet track behaviors लिखावा आ रहा है इसी में नीचे आपको देखेगा eye gaze ठीक है now इस eye gaze में जो input है देखें यहां red dot जहां देख रहा है वो input ले रहा है camera से आप चाहरे हैं कि यह input लेना बंद कर दे इस red dot पर अगर आप click कर देंगे तो अब यह हमारा eye gaze जो है वो input ले ही नहीं रहा कहीं से मैं कुछ भी कर लूँ मेरी आँखें बिल्कुल center में ही रहेंगी दूसरा काम मुझे यह करना है कि मैं keyboard input ले लेता हूँ now keyboard input का फाइदा यह है कि आप arrow key से जब जब प्रेस करेंगे तो मैंने left दबाया तो यह left की तरफ देख रहा है अब वाला दबाया तो यह अब देख रहा है down दबाया तो down देख रहा है और अगर इसी के साथ मैंने right भी दबा दिया यहन्हें मैंने down और right दोने दबाया वाए तो थोड़ा सा diagonal चल रहा है similarly उपर की तरफ भी यह होगा और right side पर भी होगा तो यह ज़्यादा बेतर है कि आप अपने arrow key से इसको control करें और मज़े की बात यह है कि यह इस तरह से हो रहा है जैसे ही मैं press करके रखता हूँ तो यह right पर continuous देखता रहागा जैसे ही मैं छोड़ूंगा तो यह वापस अपनी आँखें center में आ जाएंगी so trust me आँखों के लिए best input camera से जादा अच्छा यह है कि आप arrow key से इसको control करें ठीक है इसी में अगर आप नीचे देखें तो यहां पर आपके पास दिया हुआ है strength keyboard की now camera की strength भी दी हुई है mouse and touch अच्छा एक और दूसरा input है यह mouse and touch तो अगर आपके पास कोई touch screen device है तो आप उसके साथ भी कर सकते है तो अगर आप इसको पकड़ के mouse से चलाना चाहें तो वो भी चला सकते है तो इतना जादा मैं इसको मुझे नहीं अच्छा लगता है यह बता नहीं mouse का mouse से मुझे तो यह सही control नहीं होती anyways keyboard input पे ही रखते है ठीक है और यहां देखें इन तीनों की strength दी हुई है अगर आप चाह रहे हैं कि जी इस आँखें बहुत जादा strength में इदर अदर move हो तो यहां पर इसको currently जो इसकी value 100% है अगर आप इसको बढ़ा दें see अगर मैं right side पे देख रहा हूँ तो यह इतना बाहर जा रहा है ठीक है इसकी मैं strength और बढ़ा देता हूँ अच्छा एक और मज़े की बाद जो illustrator में मैंने यह बनाया तो उसमें एक छोटी सी गलती थी I don't know किसी ने note की या नहीं लेकिन अब मैं मुझे दिख रही है बहुत वाज़े तो पर एक गलती है उसको हम सही करते है सो सब से पहले तो मैं इस character को illustrator में open कर रहा हूँ ठीक है जी और गलती यार यह थी कि यह जो pupil है ना यह दोनों के ओपर shine एक पे left से आ रही है एक पे right से आ रही है this is totally wrong light एक तरफ से पढ़ सकती है so either right से पढ़ रही है या left से पढ़ रही है let's say हम left से रखते हैं तो हम इस वाले को जाके edit कर लेते हैं इसको double click किया मैंने यहां से आके कुछ भी नहीं करना इसको सर्फ transform reflect and okay copy मत कीजेगा okay कर दीजेगा ठीक है ठीक है ठीक है यह तो हो गया done so अब हमारी आख में आखे at least कम यह सही तो हो गई so इसको let's say मुझे क्या करना है कि इतना हिस्सा मतलब इतना ही हिस्सा रहे जिसके अंदर यह आखें प्यूपिल घूमती रहे ठीक है अब इसके लिए मुझे बनाने पड़ेंगे mask अब जरा गौर से देखिए कि प्लीज अपनी तमाम तर distractions को हटा कर और कुछ इस तरह से कि देखें हमारे पास एक है right eye और एक है left eye इसके अंदर जाते हैं ठीक है now right eye white जो लिखा हुआ है इसके अंदर जाएं यह है ellipse यह वो ellipse है जो कि इसके नीचे वाला है so मैं इसी की एक copy लेना चाहूँगा और copy लेकर के उसको mask के तोर पर use करना चाहूँगा ठीक है अब जरा गौट से समझेगा मैं क्या कर रहा हूँ सबसे पहले इसको select करना है illustrator में आप या तो अपने object पर अगर click करते हैं तो वो usually अगर group होता है तो वो पूरा का पूरा group select हो जाता है ठीक है वो object select होगा ठीक है मैंने यहां से किया control C and control B B for boy या back या behind ठीक है ये paste करेगा इसी के नीचे अब इसको मैंने उठा करके रखना है यहां पे pupil के exactly नीचे ठीक है और इसका नाम मैंने कर देना है कौन सी आई है हमारी राइट आई तो राइट मास्क कर देते है याद रखिए का मास्किंग आप लोगों ने illustrator, photoshop, after effects सब जगा देखिए यहां पर भी of course मास्किंग है हमारे पस याद रखिए का जिस चीज को मास्क करना है उसके exactly नीचे यह आना चाहिए ठीक है उसके exactly नीचे आने का फाइदा यह है कि हम मास्क करेंगे यह बिल्कुल वैसे जैसे photoshop में clipping mask होता है तो यहां character animator में भी हमें clipping mask करना है बट याद रखिएगा masking हमें इस वक्त इसके अंदर नहीं करनी है साहिए ना एक चीज़ आपने नोट किया होगा कि जैसे ही मैंने यह उपर लाके रखा ठीक है जो जो हमने यहां पे shade दिया था वो गाइब हो गया बिचारा तो एक काम करते है इस shade वाली path को उठा करके मैं और उपर रख देता हूँ pupil से भी उपर ठीक है इसका नाम रख दें shade ताके पता चले कि यह है क्या ठीक है जी ओके ना सेम चीज़ मुझे करनी है अपनी left वाली आई में यहां पर जाएंगे left आई पे गए यह ellipse जो है इसको select किया select कैसे करेंगे फिर याद देला दूँ इस circle पे click करेंगे तो सिर्फ यह path select होगी ठीक है control C control B ठीक है यह behind पे आगया है इसको मैंने उठा करके drag किया pupil के नीचे रखा और इसका नाम change कर दिया left mask ठीक है अच्छा साथ ही साथ यह जो path थी shade वाली यह pupil के उपर रख दी ठीक है यह यहाँ पर आगया इसका नाम रख दे shade आराइट तो यह सारी settings हमने कर दी और इसको हमने कर दिया save जैसे save किया यह आगके update हो जागा यहाँ पर अब अगर आप यहाँ पर अपने पास देखें ठीक है pupil के नीचे left mask लिखा हुआ है यहाँ पर pupil के नीचे right mask लिखा हुआ अब आपने करना यह है किसी भी एक pupil पर रहा है जैसे यह वाली है pupil और मुझे इसको mask करना है पहले इसको देख ले mask के बगएर कैसा लग रहा है किस अगर हम यह देख रहे हमारी eyeball बाहर निकल गई है ठीक है यह अच्छा नहीं लग रहा तो इसको हम करेक करने के लिए वो mask बना कर लेकर आए है mask करेंगे किस तरह से आपने किसको mask करना है pupil को pupil चाहरे है आपके इतने हिस्से में ही नजर आए तो एक काम करें इसको selector किएगा और जाएगा puppet create clipping mask जैसे ही आप ये क्लिक करेंगे एक छोटा सा arrow नीचे की तरफ mask हो जाएगा ठीक है जी and like this वह कुल सही हो रहा है अगर hide हो जाए तो इसको unhide कर दिया करें ठीक है similarly इस वाले पी उपल पे गया और puppet create clipping mask that's it so उस वक्त ये hidden था इसलिए नज़र नहीं आ रहा था याद रखिएगा जैसे आप mask करते हैं एक छोटा सा arrow downwards की तरफ आपको दिख रहा होगा कि मतलब ये pupil इसके अंदर mask हो आवा है ठीक हो गया okay and scene पे आजाएं तो हमारी आखें अब बिल्कुल सही हो गई हैं और अगर मैं left या right मूव करता हूं तो भाया आखें पाफेक्ली हमारी आई वाल के अंदर ही रह रही हैं तो similarly अब यार ये याद रखिएगा कि ये गेज जो ना बहुत जजबाती हो करके मत बढ़ाया करें थोड़ो सा हलका ही रखें आथ और जितना ज़दा हलकात रखेंगा उतना ही बेतर होगा सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए मैंने वैल्यू बहुत बढ़ा दिया था इतनी बढ़ा गए थी कि ये मतलब आप बढ़ा सकते हैं कि आप बार भी निकल जाए अब विसलिए एर इतना जादा अच्छा नहीं लगेगा है मतलब इतना साइड तक आँखें कोई नहीं लेके जाता ठीक है आई होप यह आप लोगों को यहां तक समझ में आया होगा सो एनिवेज एक दो चीज़े दिमाव में रखिएगा नमबर वन के आँखों की एनिमेशन अभी खत्म नहीं हुए भी बहुत सारी बाकी है भी हमें आईलिड्स भी चलानी जा की चलानी है आप लोग सूच रहesque मalकों जो क्यों चल रहा हूं आ सौरी भाइई तो वो जो एक feel आता है आपके character का वो आँखों से ही आएगा So next जो है हम इसको एक level आगे लेकर जाएंगे अगली class में हम देखेंगे Vizims, Vizims क्या होते हैं आपके मूँ के जो movements हैं वो और किस-किस alphabet पर या किस तरह की sounds पर किस तरह का move बनेगा या हम कहां से copy कर सकते हैं किस तरह से वो अगली class में देखेंगे I hope आपनों को ये class अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो please like करें और अगर subscribe नहीं कैंगे तो please subscribe करें Thank you झाल